Hi friends, welcome on our YouTube channel CAREER TUTOR। आज हम जो डिस्कस करने वाले हैं अनिल Anil's Ghost, Anil's Ghost। और ये जो नॉवल है बच्चों, ये एक हिस्टोरिकल फिक्शनल नॉवल है। क्या है? Historical fictional novel. Historical fictional novel writing by Sri Lankan born Canadian author Michael Ondaatje। हमारा जो Anil's Ghost जो नॉवल है, एक हिस्टोरिकल फिक्शनल नॉवल है, writing by Sri Lankan born Canadian author Michael Ondaatje। और ये जो बच्चों नॉवल है, it has won a number of major awards. इसको काफ़ी सारे अवार्ड्स मिले हैं। और ये जो पब्लिश होता है ये 2000 के अंदर होता है। It is his fourth novel. ये जो Michael Ondaatje का फोर्थ नॉवल है। अब हम इसका जो मेन प्लॉट है, इसमें सारी की सारी कैरेक्टर एनालिसिस और इसकी इंटरनल थ्योरी है वो हम डिस्कस करने वाले हैं। तो आपको इस वीडियो के एंड तक बने रहना है। तो अब हम स्टार्ट करते हैं इसका मेन प्लॉट। इसके मेन प्लॉट में आप जाओगे तो अनिल टिसेरा, ये इसका प्रोटैगनिस्ट है। अनिल टिसेरा एक लड़की है। अनिल टिसेरा कौन है? एक गर्ल है। और ये कौन है? ये बच्चों मेन प्रोटैगनिस्ट है, इसकी हीरो है इस, इस नॉवल की हीरो। और ये फोरेंसिक पैथोलॉजिस्ट है। फोरेंसिक पैथोलॉजिस्ट, पैथोलॉजिस्ट का मतलब होता है कि ये पता लगाती है कि डेथ किस वजह से हुई। जो हम डेड बॉडी का पोस्टमार्टम करते हैं ये उसी से रिलेटेड है। और ये बच्चों आज पंद्रह, ये जब नॉवल लिखा गया तो उससे पंद्रह साल पहले ये लंदन चली जाती है। कहाँ पर? इंग्लैंड के अंदर चली जाती है। और इंग्लैंड के अंदर जाने के बाद ये वहाँ पर पढ़ाई करती है। फिर वहाँ से ये फिर कहाँ चली जाती है? अमेरिका चली जाती है। तो यानी कि इसको जो यूनाइटेड नेशन है, जो यूनाइटेड नेशन है, उन्होंने इनको श्रीलंका भेजा है कि आप पता लगाओ कि जो श्रीलंका के अंदर जो डेथ हो रही है उसका मेन रीजन क्या है। तो आपको मैं बता देता हूँ, इसकी जो मेन प्लॉट जो है इसका अमेरिक, ये श्रीलंकन सिविल वॉर है, एक सिविल वॉर है। और ज-, आपको पता होगा कि सिविल वॉर जब भी होता है तो इसमें बहुत सारे निर्दोष लोग मारे जाते हैं। तो यहाँ पर ये state level terrorism, state level terrorism को दिखाया जाता है कि यहाँ पर जो स्टेट जो है, स्टेट लेवल टेररिज्म स्पॉन्सरशिप, कि स्टेट जो है वो खुद ही सिविल वॉर में लोगों को मरवा रहा है, लेकिन गवर्नमेंट खुद इंक्लूड है। तो इसके साथ में जब यहाँ पर भेजा जाता है तो गवर्नमेंट की तरफ से इनको सार्थ नाम का एक बंदा है जो कौन है? आर्कोलॉजिस्ट है। आर्कोलॉजिस्ट जो है ये स्टडी करता है of human culture, study of human culture, human history, यानी कि जो पुरातत्व विज्ञान जो होता है, पुरातत्व डिपार्टमेंट जो होता है, आर्कोलॉजिस्ट, जो स्टडी ऑफ ह्यूमन हिस्ट्री और कल्चर, तो ये इसके साथ में इसको दिया जाता है कि आप इनकी हेल्प करेंगे अनिल टिसेरा की। और इन दोनों को एक रिसर्च करना होता है, तो एक डेड बॉडी मिलती है जिसका नाम होता है सेलर, ये नाम रखते हैं सेलर। और ये बताया जाता है इनको कि ये जो सेलर जो है, ये जो डेड बॉडी है सेलर की, ये सिक्स्थ सेंचुरी के अंदर इसकी डेथ हुई थी। मगर जब ये पता लगाते हैं तो इनको पता लगता है कि ये जो बंदा सेलर है, जो डेड बॉडी मिली है सेलर की, और ये अभी रिसेंटली मर्डर हुआ है, इसका रिसेंटली मर्डर हुआ है। अब इसका कंकाल है, स्केलेटन है, इसके फेस नहीं है। अब इनको क्या चाहिए, इनका फेस चाहिए, बॉडी स्ट्रक्चर चाहिए। तो ये जो है, ये दोनों डॉक्टर गामिनी के से मिलते हैं और डॉक्टर गामिनी जो है उसकी वाइफ इसको छोड़ के चली गई है। डॉक्टर गामिनी की वाइफ इसको छोड़ के चली गई है और वर्किंग इन हॉस्पिटल, हॉस्पिटल के अंदर काम कर रहा है और ये इमरजेंसी डिपार्टमेंट के अंदर है, इमरजेंसी डिपार्टमेंट के अंदर है, काफ़ी बिजी है। तो डॉक्टर गामिनी की वाइफ इसे छोड़ के चली गई है, ये थोड़ा सा परेशान है। अब बताते हैं कि जो सार्थ है इसकी भी वाइफ जो है वो भी इसको छोड़ के चली गई है, वो इसकी डेथ हो चुकी है सार्थ की वाइफ की। तो यहाँ पर सार्थ और डॉक्टर गामिनी है, ये आपस में बातचीत करते हैं तो इनको पता चलता है डॉक्टर गामिनी जो है वो ऑलरेडी जो गवर्नमेंट की जो सिस्टम है, गवर्नमेंट का सिस्टम है उसमें इंक्लूड है, यानी कि गवर्नमेंट सिस्टम के अंदर इसकी जान पहचान काफ़ी हद तक है। अब सार्थ का एक टीचर है, सार्थ का एक टीचर है पालीपाना, सार्थ का एक टीचर है पालीपाना जो एपिग्राफिस्ट है। एपिग्राफिस्ट का मतलब होता है कि ये आप स्कल्पचर कह सकते हैं, स्कल्पचर और पेंटर, यानी कि ये मूर्तियां वगैरह बनाने का काम करता है, पेंटिंग का काम करता है। मगर अब ये हर्मिट बन गया है। क्या? हर्मिट, यानी कि ये साधु बन गया है। इसमें तो जो पालीपाना है ये कौन है? हर्मिट है। और ये दुनियादारी से काफ़ी परेशान हो गया है। अब इसने दुनिया के अंदर मोह लेना, दुनिया के अंदर भोग विलास में ये एक अलग सी शांत जगह में रहने लग गया है। इसको दुनियादारी से कोई मतलब नहीं, कौन मर रहा है कौन जी रहा है, कोई मतलब नहीं। ये पालीपाना को बताते हैं कि आप हमें एक स्कल्पचर बना के दें, जो डेड बॉडी हमारे को मिली है हमें उसके ऊपर रिसर्च करना है। पालीपाना हाथ जोड़ लेता है कि मैं आपके सामने हाथ जोड़ता हूँ, मैंने इस काम को त्याग दिया है और मैं इस तुम्हारी दुनिया से इससे परेशान हो गया हूँ। तो ये फोर्स करते हैं कि आपको कोई ऐसा बंदा बताओ हमारे को जो हमारी हेल्प कर सके। तो ये एक विलेज का नाम लेता है गाला पीटी गामा, गाला पीटी।
गालापिटी गामा। और गालापिटी गामा के अंदर एक बंदा है आनंदा, और आनंदा कौन है? ड्रंकार्ड है, यानी कि आनंदा की वाइफ भी इसको छोड़ के चली गई है। तो ये एक शराबी है, मगर पेंटिंग का काम बहुत अच्छे से जानता है, काफ़ी एक्सपर्ट है, मगर क्या करे, इसकी भी ज़िंदगी में अलग से दुख हैं। तो अनिल टिसेरा और सार्थ जो हैं वो गालापिटी गामा के अंदर आनंदा से मिलते हैं और उसको बताते हैं कि हमारे को जो सेलर जो है, ये जो स्केलेटन मिला है, इसकी आप कैसे भी करके हमारे को एक चेहरा बना के दें। तो जब चेहरा बना के ये काफ़ी टाइम लगाता है, थोड़ा सा इसको बनाते हैं, तो ये सेलर का स्कल्पचर बना देते हैं। सेलर का क्या बना देता है आनंदा? स्कल्पचर बना देता है। और ये बनाते बनाते सुसाइड की कोशिश करता है। आनंदा क्या करता है? सुसाइड की कोशिश करता है, मगर अनिल टेसेरा और सार्थ की सहयोग से आनंदा को बचा लिया जाता है। अब बचा लिया जाता है तो इसकी डेथ बच जाती है, मगर ये जैसे ही पूरा करता है तो अनिल टेसेरा को पता चल जाता है कि सेलर जो है उसकी हत्या की गई है कोई स्पेशल पर्पज से, उसका कोई ना कोई मेन मोटो था डेथ करने का, तभी इसकी हत्या की गई है। तो अनिल टेसेरा एक रिपोर्ट तैयार करती है और उस रिपोर्ट में सारी चीज़ें लिखती है कि ऐसी ऐसी इसकी डेथ हुई है और जो भी इसका रीजन है वो डेथ का, क्योंकि ये क्या है, एक फोरेंसिक पैथोलॉजिस्ट है जो पता लगाती है कि डेथ की वजह डेथ कैसे हुई, तो एक पूरी रिपोर्ट तैयार करती है। जैसे ये रिपोर्ट तैयार करती है तो इसके जो कंकाल हैं किसके, सेलर के, वो गायब हो जाते हैं, जो लैब में रखे होते हैं वो वहाँ से गायब हो जाते हैं। तो जैसे ये चेक करती है तो उसको वो डेड बॉडी नहीं मिलती है और ये बड़ी परेशान हो जाती है। लेकिन जैसे उस बिल्डिंग से बाहर आती है तो वहाँ पर सार्थ मिलता है और सार्थ जो है वो एक वैन में से डेड बॉडी को उतारता है, वो कंकाल जो होते हैं उसको निकालता है। तो अनिल टेसेरा समझ जाती है कि यहाँ कुछ ना कुछ बड़ी गड़बड़ चल रही है। उसको डाउट तो पहले से ही था, मगर बाद में उसको क्लियर हो जाता कि गवर्नमेंट खुद इंक्लूड है लोगों की डेथ करवाने में, लोगों में उसका गवर्नमेंट का खुद का अपना कोई ना कोई मोटो है। अब यहाँ पर सार्थ जो है वो अनिल टेसेरा को एडवाइस करता है कि आप अपनी एक झूठी रिपोर्ट बना करके यहाँ से चले जाएँ, वरना आपकी जान को खतरा हो सकता है। कि आप मेरी माने तो सबसे बेहतर यही है, एक आप फेक रिपोर्ट बनाएँ और कल सुबह तक आप यहाँ से निकल जाएँ, वरना कुछ भी हो सकता है। ये जो राज जो है, थोड़ा सा राज उसको बताता है अनिल टेसेरा को। अनिल टेसेरा समझ जाती है कि यहाँ बहुत कुछ गड़बड़ होने वाली है और मेरा यहाँ रहना और बचना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। अनिल टेसेरा एक फेक रिपोर्ट तैयार करती है और वो सार्थ को सौंप देती है और वहाँ से निकल लेती है एयरपोर्ट के लिए। जैसे ये एयरपोर्ट पर पहुँचती है तो उसको पता चलता है कि सार्थ जो है उसकी हत्या हो गई है। यानी कि एक ऐसा सिस्टम बनाया हुआ है कि कोई भी जो राज जो है वो खोलेगा तो उसकी डेथ निश्चित है। कोई भी थोड़ा बहुत भी राज जो है वो खोलेगा तो उसकी डेथ क्या है, निश्चित है। तो इस टाइप से एक सिस्टम बना हुआ है।
तो हमने देखा through this novel Ondaatje highlight the truth and justice are too costly during the war. Through this novel, इस नोवेल के अंदर Ondaatje highlight that क्या कि justice are too costly, truth and justice are too costly during the war. In this novel each character has experienced loss, they are still very much tied to the war through their work. The entire story shows the futility of war. इस वर्क के अंदर, पूरे के अंदर हम देखेंगे तो इसके अंदर हम क्या पाएंगे, futility of war. Futility of war, इसका मतलब ये हुआ फ्यूटिलिटी का कि सब कुछ व्यर्थ है, कि जो युद्ध जो है उसका कोई परिणाम बेहतर आने वाला नहीं है, उससे लोगों का नुकसान होगा, लोगों के अंदर एंजाइटी फैलेगी, लोगों की लाइफ जो है वो डिसबैलेंस होगी। यानी कि फ्यूटिलिटी ऑफ वॉर का मतलब है कि व्यर्थता, यानी कि वॉर जो है उसका कोई सॉल्यूशन नहीं है, उसका कोई फायदा नहीं है। The story tells the narrative of countless who fall helpless in the face of war. ये जो स्टोरी है <clears throat> tells the narrative of the countless who fall helpless in the face of war. आपने देखा कि काउंटलेस पीपल जो हैं वो फेस करते हैं वॉर को और हेल्पलेस हैं। जैसे सार्थ देख लो, डॉक्टर गामिनी देख लो, पालीपाना देख लो, आनंदा देख लो, इनकी वाइफ, ये सारी के सारी क्या हैं, इनकी शादी हो चुकी है, सार्थ की वाइफ मर चुकी है, गामिनी की वाइफ इसको छोड़ के चली गई है, आनंदा की वाइफ इसको छोड़ के चली गई है, पालीपाना जो है वो हर्मिट बन गया है, सार्थ खुद की डेथ हो जाती है, अनिल टेसेरा को वहां से भागना पड़ता है फेक रिपोर्ट बना करके। तो ये यही दिखाते हैं कि इसमें स्टेट लेवल टेररिज्म स्पॉन्सरशिप, कि स्टेट जो है वो खुद इंक्लूड है। और ऐसी घटनाएं आज भी घटती हैं, ऐसी घटनाएं आज भी घटती हैं कि कभी कभार गवर्नमेंट भी अपने स्पेशल पर्पज के लिए बहुत कुछ करवा देती है, उसको कोई मतलब नहीं होता, उसको सत्ता चाहिए। तो ऐसी चीज़ें बहुत बार हमारे समाज में आज भी घटती हैं और ये 2000 की घटना है तो उस टाइम भी घटी थी। और इसकी, इस नॉवल का जो एंड होता है कि आनंदा जो है वो बुद्धा की आंखों में पेंट कर रहा होता है और वहाँ पर जो आनंदा है वो बुद्धा की एक स्कल्पचर तैयार करता है, उसमें पेंटिंग कर रहा होता है उसकी आंखों में, और इस टाइप से इस नॉवल का एंड हो जाता है। तो आई होप आपको ये काफ़ी समझ में आया होगा और हमने अपनी तरफ से पूरी मेहनत की है। रियली में अगर आपकी, आपको हमारी मेहनत पसंद आई, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों को शेयर करना कभी ना भूलें। मिलते हैं फ्रेंड नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।